जोहार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel onnet Jharkhand पे। तो दोस्तों आज है 16 फरवरी 2021 और आज के jharkhand current affairs से जितने भी सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं, सारे क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक ध्यान से जरूर देखा कीजिए, क्योंकि हर एक क्वेश्चन के साथ मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी डिटेल्स में डिस्कस किए हैं और वीडियो के अंत में आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारा लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। डेली मॉर्निंग पाँच बजे यहाँ पे करंट अफेयर्स की एक महत्वपूर्ण वीडियो आती है डेली बेसिस पे, तो आप इसे जरूर से देखा कीजिए। इसके साथ ही वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारा Telegram Channel Join कर सकते हैं। Telegram Channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, सारी वीडियो की पीडीएफ आपको Telegram Channel पर प्रोवाइड कर दी जाती है। चलिए आज के jharkhand current affairs के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में किस विश्वविद्यालय द्वारा तुरी भाषा के लिए डॉक्यूमेंटेशन सेंटर शुरुआत करने की पहल की गई है? तो अभी हाल ही में तुरी भाषा के लिए डॉक्यूमेंटेशन सेंटर की शुरुआत की जा रही है। विश्वविद्यालय DSPMU यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, विश्वविद्यालय का नाम है DSPMU यानी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय। चलिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हम लोग यहाँ पे डिटेल्स में देख लेते हैं। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय द्वारा भाषाओं के संरक्षण व संवर्धन पर कार्य शुरू करने के क्रम में लुप्तप्राय भाषा असुर के बाद अब तुरी भाषा के संवर्धन पर काम करने जा रहा है। इसके लिए एक डॉक्यूमेंटेशन सेंटर की विधिवत शुरुआत होगी और इस सेंटर में तुरी भाषा से संबंधित आंकड़े संग्रहित किए जाएंगे। ठीक है, तो एक डॉक्यूमेंटेशन सेंटर की शुरुआत की जा रही है DSPMU द्वारा और इस डॉक्यूमेंटेशन सेंटर में तुरी भाषा से संबंधित यानी लुप्तप्राय भाषा से संबंधित विजुअल और साउंड तैयार किए जाएंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं यहाँ पे, जो कि इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में इस भाषा को बोलने वालों की संख्या 500 से 600 के बीच सीमित है। मुख्यतः झारखंड और छत्तीसगढ़ में तुरी भाषा बोली जाती है। तो यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट पॉइंट दी गई है, अगर पूछा जाए कि मुख्यतः तुरी भाषा किस प्रदेश में बोली जाती है तो झारखंड और छत्तीसगढ़ इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
हाल ही में जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम के नवनिर्माण को लेकर कुल कितनी लागत राशि का प्रावधान है? तो जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम कहाँ है? यह रांची में स्थित है और इसके अभी नवनिर्माण को लेकर कुल पाँच करोड़ रुपए राशि का प्रावधान है। तो यहाँ पे इस प्रश्न के लिए ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, पाँच करोड़ रुपए की लागत राशि से जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम का निर्माण किया जाएगा। चलिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं। रांची नगर निगम कचहरी रोड स्थित जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम का पाँच करोड़ रुपए की लागत से जीर्णोद्धार किया जाएगा। स्टेडियम में फ्लड लाइट्स लगाई जाएंगी ताकि लोग रात में भी खेल सकें। तो यह एक इनिशिएटिव की जा रही है राज्य सरकार द्वारा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस विश्वविद्यालय द्वारा पूर्वी क्षेत्र एग्रोटेक किसान मेला आयोजित की जाएगी? मेले का नाम है पूर्वी क्षेत्र एग्रोटेक किसान मेला और यह मेले का आयोजन जो किया जाएगा बी ए यू यानी बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो यहाँ पे एक स्पष्ट होता है एग्रोटेक, ठीक है, ये कि किसान से संबंधित है। तो बी ए यू यानी बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इस प्रश्न के लिए सही आंसर होगा, आप इसे याद रखिए। चलिए इससे संबंधित हम लोग यहाँ पे इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी देख लेते हैं इस प्रश्न से संबंधित। अब बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की ओर से पाँच से सात मार्च तक पूर्वी क्षेत्र एग्रोटेक किसान मेला का आयोजन किया जा रहा है। इसमें बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के किसान, स्वयंसेवी संस्थाएं, शोध संस्थान और कृषि पदाधिकारी भाग लेंगे। इस वर्ष मेला का थीम होगा कृषि उद्यमों के विविधीकरण से ग्रामीण संपन्नता। ओके, तो इसका थीम याद रखा कीजिएगा, कृषि उद्यमों के विविधीकरण से ग्रामीण संपन्नता, इसका थीम इस बार का रखा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में राज्य सरकार द्वारा कितने साल से लापता सरकारी सेवक के आश्रितों को अनुकंपा पर नियुक्ति का प्रावधान है? तो सरकारी सेवक जो भी हैं, ठीक है, और अगर वे लापता हैं तो कितने सालों से लापता के आश्रितों को ही अनुकंपा पर नियुक्ति का प्रावधान रखा गया है? तो यहाँ पे इस प्रश्न के लिए ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, यानी सात साल से जो सरकारी सेवक लापता हैं उनके आश्रितों को ही अनुकंपा पर नियुक्ति दी जाएगी। तो यहाँ पे ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए इसकी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं। कार्मिक प्रशासनिक सुधार विभाग द्वारा जारी प्रावधान के तहत अब लापता सरकारी सेवकों के आश्रितों को अनुकंपा पर नौकरी उपलब्ध कराई जा सकेगी और इसके तहत जो सरकारी सेवक सात साल या इससे ज़्यादा समय से लापता हैं उनके मामले में सक्षम न्यायालय से सिविल डेथ घोषित करने का सर्टिफिकेट लेना होगा एवं इसके दो साल के अंदर नियुक्ति के लिए आवेदन देना होगा। यह नियुक्ति रिक्त पदों के विरुद्ध होगी एवं इसके लिए तय प्रावधान का पालन करते हुए नियुक्ति की जाएगी। तो ऐसा प्रोसीजर इसमें मेंशन किया गया है।
और यहाँ पे मुख्य तौर पे याद रखा कीजिए कि सात साल से अधिक या सात साल तक जो सरकारी सेवक लापता हैं उनके आश्रितों को ही अनुकंपा पर नौकरी उपलब्ध कराई जा सकेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर वायु गुणवत्ता में सुधार हेतु झारखंड के कितने शहरों को राशि आवंटित की जाएगी? तो अभी हाल ही में यह प्रावधान है कि पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर वायु गुणवत्ता में सुधार हेतु झारखंड के दो शहरों का यहाँ पे चयन किया गया है, जिन्हें राशि आवंटित की जाएगी वायु गुणवत्ता में सुधार को लेकर। तो यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। चलिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे डिटेल्स में देख लेते हैं। झारखंड के रांची और धनबाद के आबो हवा सुधारने के लिए नगर विकास विभाग ने योजना बनाई है और इसके तहत दोनों शहरों की हवा शुद्ध करने पर 318 करोड़ रुपए खर्च होंगे। कितनी लागत राशि यहाँ पे की जाएगी? 318 करोड़ रुपए की लागत राशि का यहाँ पे प्रावधान है। पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा पर 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों को यह राशि मिलेगी। यहाँ पे क्राइटेरिया दी गई है कि 10 लाख से ज़्यादा की आबादी होनी चाहिए, तभी उन्हें इस कार्य हेतु राशि आवंटित की जा सकेगी। तो यहाँ पे इन पॉइंट्स को डिटेल्स में जरूर याद रखा कीजिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, जो कि कल के वीडियो में आपको एक क्वेश्चन दिया गया था। हाल ही में जारी longitudinal ageing study in India wave one की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड बुजुर्ग जागरूकता के मामले में कितने स्थान पर है? तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना था। तो हम लोग यहाँ पे इसके राइट आंसर को डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में जारी longitudinal ageing study in India wave one की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड जो है बुजुर्ग जागरूकता के मामले में चौदहवें स्थान पे है। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे इस प्रश्न के लिए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। झारखंड बुजुर्ग जागरूकता के मामले में चौदहवें स्थान पर है। तो चलिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी हम लोग यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं। झारखंड में वृद्धा पेंशन का लाभ लेने वाले साठ वर्ष से अधिक बुजुर्गों की संख्या यहाँ महज सत्ताईस दशमलव पाँच फीसदी है। Longitudinal ageing study in India wave one की रिपोर्ट के अनुसार झारखंड राज्य के लगभग उन्नीस फीसद बुजुर्ग ही सरकार द्वारा लागू कानून तथा मिलने वाली रियायतों की जानकारी रखते हैं। इस जागरूकता में तेरह राज्य व केंद्र शासित प्रदेश झारखंड से आगे हैं और इस तरह से झारखंड जो है चौदहवें स्थान पर है। ठीक है, तेरह राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो है झारखंड से आगे हैं। झारखंड का स्थान फोर्टीन स्थान पे झारखंड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो क्वेश्चन है, हाल ही में किस जिले के पर्यटक स्थलों को गूगल मैप में प्रदर्शित करने की पहल की गई है? गूगल मैप में किस शहर के पर्यटक स्थलों को प्रदर्शित करने की पहल की गई है? तो इस प्रश्न के लिए ऑप्शन है रांची, हजारीबाग, सिमडेगा या रामगढ़। तो इन चारों ऑप्शंस में से आप प्रयास कीजिएगा सही आंसर कमेंट बॉक्स में कर सकें। तो फ्रेंड्स, ये था आज के jharkhand current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो Please Like एंड Share जरूर कीजिए। चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको डेली मॉर्निंग करंट अफेयर्स की वीडियो मिलती रहे। Thanks for watching.